Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, फाइज़र पे हमारा जो पहला बाइंग हुआ था, ठीक है, मैं पहले टेलीग्राम चैनल पे दिया, बाद में मैं अपने यूट्यूब चैनल पे भी बताया। मैं ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को एनालिसिस दिया था 4190 से लेकर स्टॉक अगर 4132 के इन बिटवीन ट्रेड हो रहा है तो दोस्तों आप स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं। टारगेट आपके रहेंगे 4290, 4380। जैसे ही डेट देखो ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल, मैं पहले डेट मार्क कर लेता हूँ। ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल कहाँ पे है भाई? यहाँ पे है ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल, ठीक है। ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल के लिए एनालिसिस किया। स्टॉक ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल पे कहाँ था? 4135। स्टॉक डेट क्या है यहाँ पे? सिक्स्थ मई तक भी 4177 पे था। हमारा एंट्री कहाँ पे था? 4190, तो हमारा हो गया था एंट्री। उसके बाद हमारे प्रॉफिट बुकिंग हो गया। तो मैं क्या बताया आप लोगों को वीडियो एनालिसिस करके, मैं आपको स्टॉक का एनालिसिस भी देता हूँ। सिक्सटीन्थ मई पे भी मैं वीडियो अपलोड करके बताया था एनालिसिस देते हुए, ट्रेलिंग स्टार्ट करो 4292 पे अगर स्टॉक ब्रेक करता है। 4292 कहीं पे ब्रेक किया क्या स्टॉक? आप यहाँ पे देखो कहीं पर भी ये वाला लेवल ब्रेक नहीं हुआ। मैं यहाँ पे क्या बताया, अगर स्टॉक ये वाला लेवल ब्रेक करता है तो फॉल है, अगर कहीं पर भी ग्रीन कैंडल क्लोज कर रहा है तो स्टॉक में रैली है। तो आप हर टारगेट पे ट्रेलिंग लेके चलो, ट्रेलिंग टारगेट कहीं पर भी नहीं लगे, स्टॉक में डायरेक्ट 4620 का कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग हो चुका। तो अभी स्टॉक के अंदर लेवल क्या है, करंट मार्केट प्राइस क्या है स्टॉक का, देखो आप यहाँ पे 4757 हो गया हमारे पूरे टारगेट अचीव। अब पूरे टारगेट हमारे अचीव हो गए। स्टॉक यहाँ प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल पे एग्जैक्ट रेड कैंडल क्लोज कर रहा है, दिख रहा है नीचे की तरफ क्लोज कर रहा है। स्टॉक में यहाँ पे गैप अप भी हुआ है, तो हेड लेवल हमारे लिए, हेड लेवल हमारे लिए क्या रहेगा, ये ब्रेकडाउन है, अब ये ब्रेकआउट के जैसा काम करेगा। अगर स्टॉक ऊपर जाना है तो इस तरीके से जाना है, वरना यहाँ आके फिर यहाँ से लेवल पकड़ना है। स्टॉक अगर लेवल ब्रेक कर रहा है तो स्टॉक में यहाँ पे क्या होगा, नो ट्रेडिंग जोन होगा। क्यों होगा? स्टॉक रिटेस्ट करते हुए प्रीवियस ब्रेकडाउन को ब्रेकआउट बनाना है तो ही भागना है, एंट्री यहाँ पे बनेगा। अगर स्टॉक लेवल ब्रेक करते हुए कंटिन्यू कर रहा है तो दोस्तों यहाँ पे नो ट्रेडिंग जोन लग जाएगा, समझ गए। अभी स्टॉक कंप्लीटली ओवरबॉट है, स्टॉक के अंदर इमीडिएट सेलिंग कहीं से भी स्टार्ट हो सकती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा जितना हमारा प्रॉफिट बुकिंग होना था हो गया। अब स्टॉक में क्या करना है हम लोगों को, नो ट्रेडिंग जोन लगा के चलना है। कौन से प्राइस पे लगा के चलना है, अबाव फोर एट थ्री सेवन, मैं यहाँ पे ये भी मार्क करता हूँ, ठीक है, फोर एट फोर सिक्स, ये हमारे लिए क्या बोलते हैं, नो ट्रेडिंग जोन का लेवल रहेगा। ब्रेकआउट मिलेगा तो री एंट्री बनेगा, ब्रेकआउट नहीं मिलेगा तो री एंट्री नहीं बनेगा दोस्तों। यही था मेरा एनालिसिस फाइजर पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.